Hi guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चौलाई की रेसिपी, जिसको चौराई की रेसिपी भी बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं ये कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना। तो चलिए अब हम चलते हैं मेरी छत पे, क्योंकि छत पे हमने ये Chaulai ka saag लगा रखा है। तो इसको फटाफट हमने कट कर लिया।
गुच्छा दिखा देना।
तो सारे साग यहाँ पर कट हो चुके हैं। तो चलिए अब इसको काट लेते हैं सब्ज़ी बनाने के लिए। तो यहाँ मैंने इसको पैसों से काटा है, आप चाकू से भी काट सकते हैं, बट इससे इजीली कट हो जाता है। तो आप देख सकते हैं ये काट के रेडी कर लिया है। चलिए अब चलते हैं साग बनाने के लिए। तो इसके लिए सरसों के तेल में मैंने डाला है मेथी, लाल मिर्च और ये दाल, जो कि मैंने एक घंटे पहले भिगो के रखी थी। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हल्दी। आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने यूज़ नहीं किया है। जैसे ये पक जाए उसके बाद हम इसमें डाल देंगे साग जो हमने काट के रखा था, और इसको हम एकदम अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद हमें ढक देना है इसे, क्योंकि ये साग एकदम आधा हो जाएगा। और फ्लेम हमें हाई नहीं रखनी है, फ्लेम हमें लो रखनी है इस टाइम पे। ये साग बहुत टेस्टी बन के रेडी होता है। आप चावल के साथ खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा और हेल्दी तो ये होता ही है। तो यहाँ मैंने इसको ढक दिया है 10 से 15 मिनट के लिए और आप देख सकते हैं ये ऑलमोस्ट बन के रेडी है। फिर लास्ट में मैंने इसमें ऐड किया था नमक और मैंने इसको अच्छे से मिला लिया। आप देख सकते हैं ये एकदम बन के तैयार है। तो हमारे घर तो बने हैं इसके साथ चावल, आप रोटी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो मैं तो जा रही हूँ इसको इंजॉय करने। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। Bye bye, like share and subscribe to my YouTube channel.